Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel. Myself Randeep Singh और हम डिस्कस कर रहे हैं class 11th mathematics applied maths के अंदर Chapter 3 वाला टॉपिक। Chapter 3 के अंदर आपको पता बहुत सारी एक्सरसाइज है हमारे M L Aggarwal book के अंदर, तो हमने तीन एक्सरसाइज कंप्लीट कर ली है, जिसके अंदर अपने जो एक्सरसाइज 3.1 था वो एवरेज से रिलेटेड था, फिर एक्सरसाइज 3.2 था जो कि क्लॉक से यानी कैलेंडर से रिलेटेड था, ये वाला ना कैलेंडर से रिलेटेड था, और एक्सरसाइज 3.3 जो था वो अपना क्लॉक से रिलेटेड था। तीनों अपन अच्छे से क्लियर किया, तीनों के लिए मैंने सेपरेटली आपके लिए इंट्रो पार्ट बनाया जहाँ पे पूरा एक्सरसाइज को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है, एग्जाम्पल कंप्लीट कराए हैं और पूरा एक्सरसाइज जितना भी है एंड कराया है। अब जो अपना पार्ट स्टार्ट हो रहा है, ओके, तो नेक्स्ट आपका जो एक्सरसाइज 3.4 का कंसेप्ट है वो किसके ऊपर है? Time and Work के ऊपर है। किसके ऊपर है भैया? Time and Work के ऊपर है। अब देखो पहले इसके अंदर आपको क्या समझना है। जैसे मान लो कोई ए है, ए कोई बंदा है, उसने 15 डेज के अंदर किसी वर्क को कंप्लीट किया है, वर्क कंप्लीट किया है, तो मुझे बताओ उसका वन डे का जो वर्क होगा वो कितना होगा? वन डे का जो वर्क होगा वो वन बाय फिफ्टीन होगा। ठीक है सर, ये मैं आपको शॉर्ट तरीके बता रहा हूँ, अभी इसको फॉर्मूला के अंदर कन्वर्ट करके बताऊंगा ना। ए ने को, ए ने कोई काम 15 डेज में वर्क कंप्लीट किया तो उसका एक दिन का कितना काम होगा? वन बाय फिफ्टीन होगा। ठीक है, अगर किसी ने वन डे का जो वर्क है वो वन, किसी ए बंदे का वन डे का वर्क वन बाय सेवन दे दिया आपको, ठीक है, तो उसका जो टोटल वर्क है वो कितने दिनों में हो जाएगा? Total work completed in 7 days. समझ रहे हो किस तरीके से मैं उल्टा घुमा रहा हूं दोनों वैल्यूज को। अगर एक दिन का वर्क मांगे आपसे तो जितने दिनों में वो वर्क हो रहा है वन, वन अपॉन में कर देना उसको, ठीक है, और एक दिन के ना वन बाय सेवन अगर वो वर्क कंप्लीट कर रहा है, ठीक है, तो उसका टोटल वर्क टाइम कितने में कंप्लीट होगा उसको रेसिप्रोकेट करना है तो 7 डेज के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। अब इसी को आप फॉर्मूलाज की वे के अंदर समझो एक बार। चलो मिटाता नहीं हूँ उसको, ध्यान रह जाएगा आपको, पता पड़ जाएगा। ए का कंप्लीटेड, ठीक है, और वन डे का जो वर्क है वो अपने पता किया वन बाय फिफ्टीन है, ठीक है। अब इधर देखो वन डे का जो वर्क होगा वो क्या होगा? One upon number of days to complete work. यहाँ मैंने वही चीज लगाई है, यहाँ मैंने वही चीज लगाई है कि एक दिन का अगर आपको काम पता करना है तो one upon total number of days जिसमें काम कंप्लीट हो रहा है वो कर दो आप, that's the formula. Second चीज, नंबर ऑफ डेज अगर पता करने हैं, फिर से मेरी बात सुनो, नंबर ऑफ डेज पता करने हैं जिनमें वर्क कंप्लीट होगा तो वन अपॉन वन डे का वर्क, फिर से बात समझो मेरी एक बार, यहाँ मैंने इस फॉर्मूले को लगाया है, ये वाला जो सॉल्व किया है ना वो इसी फॉर्मूले से किया है। देखो मेरा एक दिन का जो वर्क था वो वन बाय सेवन था मेरे पास। अगर मुझे टोटल वर्क कंप्लीट करना है, टोटल वर्क कंप्लीट करना है तो मुझे वन अपॉन वन डे का वर्क, वन डे का वर्क कितना है, one by seven, one by seven किया, ये सेवन रेसिप्रोकल में ऊपर गया तो सेवन जो है नंबर ऑफ डेज बन जाएंगे टोटल वर्क कंप्लीट होने के। बताओ समझ में आया क्या ये वाली चीज? इसमें किसी को कोई डाउट है तो बताओ आप मेरे को, फिर से एक बार रिपीट करके देखना है इसको, है ना। वन डे का वर्क, वन डे का वर्क पता करना है तो one upon number of total number of days कर देना, और अगर नंबर ऑफ डेज पता करना है तो वन अपॉन वन डे का वर्क कर देना। मैं इसको रेसिप्रोकल समझाता हूँ, यहाँ पे हम रेसिप्रोकल कर देते हैं, यहाँ पे भी रेसिप्रोकल कर देते हैं, बात खत्म, समझ गए, ठीक है। Time required to do a certain work, अगर आपको कोई टाइम पता करना है कि जिसमें एक सर्टेन वर्क जो है फिक्स एक कोई वर्क है जो कंप्लीट हो सके टाइम रिक्वायर्ड, तो उस कंडीशन में वर्क टू बी डन, जो आपको वर्क करना है उसको डिवाइड करेंगे वन डे के वर्क से, एक दिन के वर्क से उसको डिवाइड कर देंगे तो आपके पास भाई ये काम है आपका, और ये एक दिन का जो वर्क है मेरा वो उसको उससे डिवाइड करोगे तो टाइम निकल के आ जाएगा। भाई टोटल वर्क और वन डे का वर्क, इसको जब डिवाइड करेंगे तो क्या निकल के आएगा मेरे पास, टाइम निकल कर आ जाएगा। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, मेनली टाइम एंड वर्क के अंदर यही कंसेप्ट काम करता है। इन्हीं तीन कंसेप्ट से आप मान के चलो कि सारे के सारे जो है फॉर्मूलाज आपके इसी के अंदर एक तरीके से जो है आ, इसी के अंदर जो है सारे फॉर्मूलाज जो है लगे हुए हैं। अब इन तीनों की मदद से अपन फॉर्मूलाज को कैसे कैसे चेंज कर सकते हैं। भाई इस फॉर्मूले को जो है अगर अपने अप्लाई करेंगे क्वेश्चंस में, अगर आपको दो में से एक वैल्यू दे देंगे तो एक निकल जाएगी, फिर आपसे उसी से सेकंड वाले वर्क के अंदर जोड़ के वैल्यूज आएंगी, वो अभी आपको समझ में नहीं आएगा। अभी आप क्वेश्चंस देखोगे ना तब आपको पता लगेगा कैसे दोनों फॉर्मूलाज को हम एक साथ ऐड करके एक नए फॉर्मूला बना सकते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। मेनली जो फॉर्मूला है वो ये तीन ही है, ये तीन समझ में आ गया तो मान लो टाइम एंड वर्क आपको एकदम डेफिनेटली अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे एग्जाम्पल्स वगैरह और एक्सरसाइज पे बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर चैनल पे नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब इट, एंड और वीडियो वगैरह अगर ये वाला लेक्चर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर, और मिलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ एग्जाम्पल में।